बिहार की अररिया लोकसभा सीट पर बीजेपी प्रत्याशी प्रदीप कुमार सिंग भी आरजेडी के सर्फराज आलम पर मस्बूत बढ़त बनाये हुए है भवुआ विधानसभा सीट पर तीसरे दौर की मदगणना के बाद बीजेपी आगे चल रही है वही जहानाबाद विधानसभा में आरजेडी ने बढ़त बनाई हुई है यह उपचुनाव लालू यादो के जेल जाने के बाद उनके बेटे तेजस्पी यादो की अगवाई में लड़े गए थे इसके अलावा पिछले चुनाव में एक दूसरे की प्रतिदवंदी रही बीजेपी जेडियों ने इस बार साथ मिलकर उपचुनाव लड़ा है